आज का ये वीडियो क्लास टेंथ के जो बच्चे हैं उनके लिए होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि सीबीएसई ने अपने सैंपल पेपर रिलीज़ कर दिए गए, ठीक है। उनके द्वारा जो है सभी सैंपल पेपर दे दिया गया है। आज हम बात करेंगे हिंदी के सैंपल पेपर के बारे में, और ये हिंदी का ए है, ठीक है। ज़्यादातर बच्चों के पास जो है सेक्शन सॉरी हिंदी ए होता है, ठीक है, जिसका कोड आपके सामने है। आ, पेपर की बात करें तो आपका एमसीक्यू काफ़ी सोच रहे थे कि एमसीक्यू बेसी लगता है, तो सैंपल पेपर आ गया है जिसमें एमसीक्यू का कोई जिक्र ही नहीं है। मतलब आप कह सकते हैं कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आते थे वो आपके नहीं आएंगे सेकंड टर्म में। और ये कुछ सामान्य निर्देश है, इनको पढ़ लेते हैं क्या क्या कहा गया है। जैसा कि इसमें बताया गया, इस प्रश्न पत्र में जो है दो खंड है जिसको क और ख के नाम से जान जानते हैं, ठीक है। सेक्शन आपका दो होता है, क और ख, दो सेक्शन है इसमें। सभी प्रश्न आपको करना है और यथासंभव जो है सभी प्रश्नों के उत्तर क्या है क्रमानुसार ही लिखना है। लेखन कार्य में ये सारी चीज़ें तो कहते ही है हिंदी में। खंड जो क है उसमें केवल टोटल जो है तीन प्रश्न है और इनका आपको बता रखा आगे कि दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए इन उप प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। फिर सेक्शन बी यानी खंड बी, इसमें क्या है टोटल चार चार प्रश्न है और सभी प्रश्नों के जो प्रश्नों के साथ विकल्प भी दिए गए हैं। निर्देशानुसार विकल्प का ध्यान रखते हुए चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो सेक्शन ए पे देखते हैं क्या पूछा गया है। सेक्शन ए जो है, मैं ये जो सैंपल पेपर आपको बता रहा हूँ, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। टेंथ के लिए बनाया गया है, जिसमें मैं इसका एक तो सैंपल पेपर भी भेज दूंगा, साथ ही आंसर की भी बच्चों को दे दिया जाएगा। तो इसका आंसर की क्या होगा, मार्किंग स्कीम जो होता है वो मैं आपको ग्रुप में जो है प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो वहाँ जुड़ जाना आप। अब आ, बाकी अगर आपको ग्रुप में भी ना जुड़ना हो, ऐसी पाना हो, तो आप सीबीएसई की वेबसाइट पे जो है जाकर ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात करेंगे प्रश्न वन की, जिसमें बोला गया है जो प्रश्नों के उत्तर देना आपके 25 से 30 शब्दों में लिखना है आपको। क्वेश्चन आपका तीन पूछा गया है, ठीक है। प्रश्न वन में आपके ती सॉरी चार पूछे गए, चार प्रश्न है। इसका आंसर की मैं दे दूंगा तो वहाँ आप आंसर आराम से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा गया जैसे फादर कामिल बुल के संकल्प से सन्यासी थे, मन से नहीं। लेखक के इस कथन के आधार पर सिद्ध कीजिए कि फादर का जीवन परंपरागत सन्यासियों से किस प्रकार अलग था। तो यहाँ पे आप जो है पढ़ोगे चैप्टर, या आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो वहाँ आप पता होगा आपको सन्यासी जी कैसे थे, वो दूसरों से अलग कैसे थे, ठीक है। आ, आगे देखते हैं इनका दूसरा अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है कि फादर, फादर की उपस्थिति लेखक को देवदार की छाया के समान क्यों लगती थी, पाठ के आधार पर जो है आपको सिद्ध करना है। ये आपका ख क्वेश्चन पूछा गया है। इसी में अगला जो ग क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है क्या सनक जो है सकारात्मक भी हो सकती है, सकारात्मक सनक की जीवन में क्या भूमिका हो सकती है, सटीक उदाहरण देना है आपको। इनका आंसर आपको मिल जाएगा आंसर की में, ठीक है। यहीं पे आगे देखा जाए तो चौथा क्वेश्चन है आपका, लखनवी अंदाज शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित सिद्ध कीजिए, ठीक है। तो ये आपसे जो है पहले जो प्रश्न है उसमें चार जो क ख करके आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, इन सभी के आपको आंसर देने हैं। वहीं क्वेश्चन दूसरे की बात करें तो निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रश्न दो में दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए जो क्वेश्चन पेपर आपका आया है ये पेपर में सेम क्वेश्चन आ सकता है, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन पूरा पेपर नहीं आएगा, ठीक है। काफ़ी बच्चे ये सोच के बैठे रहते हैं कि यही पूरा पेपर आएगा और वो इसी की प्रैक्टिस करते रहते हैं। ये यहाँ से जो है कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं और ये जो सैंपल पेपर होता है ये आपको बताता है कि आपका पेपर जो है कैसा आने वाला है, पैटर्न कैसे होंगे, कितने नंबर के क्वेश्चन होंगे, ये सारी चीज़ें जो है आपको ये बताता है, ठीक है। तो जैसे प्रश्न दो है, इसमें भी आपसे जो है चार क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिसमें से क है उत्साह कविता के शीर्षक की जो है सार्थकता तर्क सहित स्पष्ट करना आपको। ख में पूछा गया इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है, उसे अपने शब्दों में व्यक्त करना है। अगला जो है टोटल चालीस नंबर का क्वेश्चन होता है, जिसमें से आपका जो पहला दिया गया है ये खंड का सेक्शन ए जो है आप जिसे इंग्लिश में कह सकते हो खंड का, ये बीस अंक का है और आपने अभी तक जो है ये क्वेश्चन देख लिए हैं, जिसमें प्रश्न वन जो है आपका कितने नंबर का था, टोटल आठ नंबर का यहाँ लिखा हुआ है। नंबर आप यहाँ पे देख ही रहे होगे, तो मैं बार बार नंबर के बारे में डिस्कस नहीं करूँगा। यहाँ पे क्वेश्चन से देखेंगे किस तरह से जो है पूछा गया है, ठीक है। प्रश्न दो था जिसमें आपसे चार क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसमें से आपको किन्हीं तीन का आंसर देना और ये दो दो नंबर के क्वेश्चन है, ठीक है। और यहीं पे आगे देखेंगे हम निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देना है आपको। तो प्रश्न तीन आता है जिसमें आपको दो प्रश्नों के उत्तर देना है, जो कि तीन तीन नंबर के और दो करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए, ये पूछा गया है ये और ये तीन है, तीन में से आपको दो करना है। माता का आंच अंचल पाठ में वर्णित बचपन और आज के बचपन में क्या अंतर है, क्या इस अंतर का प्रभाव दोनों बचपन बचपनों के जीवन मूल्यों पर पड़ा है, तर्क सहित जो है स्पष्ट कीजिए, पूछा गया है। अगला जो पूछा गया है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ में निहित व्यंग को स्पष्ट करते हुए बताइए कि मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना क्यों आवश्यक है, तो ये पूछा गया है।
यहाँ आप देख सकते हैं। और आगे पूछा गया है कि नदी, फूलों, वादियों और झरनों के स्वर्गिक सौंदर्य के बीच किन दृश्यों ने लेखिका के हृदय को झंझ झकझोर दिया। साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर उत्तर देना आपको। तो ये आपके जो है सेक्शन ए खत्म हो जाता है, जिसमें आपने मेनली देखा कि इसमें पैसेज नहीं आएगा आपका, जिसमें आप पढ़ के उत्तर देते थे वो वाला नहीं आएगा। इसमें डायरेक्ट आपसे प्रश्न पूछे गए हैं तो आपको डायरेक्ट इसके आंसर देने हैं। तो यहाँ पे आपके तीन प्रश्न खत्म हो जाते हैं। फिर जो है सेक्शन बी, जिसे खंड ख बोलते हैं, वो चालू होता है। तो रचनात्मक लेखन वाला है, इसमें देखते क्या क्या पूछा गया। तो इसमें आपसे जो है एक निबंध टाइप का आप कह सकते हो, अनुच्छेद जो है बोला है लिखने के लिए, तो आप निबंध टाइप का कह सकते हो, इस पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे कोरोना के बारे में बताया गया कि कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई आपका ये टॉपिक होने वाला है और इसके ऊपर आपको लिखना है। संकेत बिंदु दे दिए इनके कि आपको पहले भूमिका बनाना है, फिर लॉकडाउन की घोषणा, ऑनलाइन कक्षाओं का आरंभ कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें आपको बतानी इसमें, इसके लाभ क्या हुआ है, ऑफलाइन कक्षाओं से तुलना करनी है आपको, और तकनीकी से जुड़ी बाधाएँ और निष्कर्ष लास्ट में। तो ये सारी चीज़ें आपको दे दिया गया है। फिर सेकंड है आपका मानव और प्राकृतिक आपदाएँ, इसमें भी आपको संकेत बिंदु ये आपके सामने दिए गए हैं, तो आपको ये समझ के रखना है कि आपको संकेत बिंदु तो मिल जाएंगे, ठीक है। सब, सब हेडिंग आप इसको बोल सकते हो, वो मिल जाएंगे आपकी। ग है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा, ये इनके ऊपर आपको रचनात्मक लेखन का ये जो सेक्शन बी था, इसमें आपको निबंध की तरह लिखना है, एक समझ लीजिए आपको निबंध ही लिखना है, ठीक है। इनकी शब्दों की सीमा दे रखी है डेढ़ सौ शब्द और ये पाँच नंबर का आएगा आपका, ठीक है। तो ये आपका हो गया होगा क्वेश्चन, ये आपका चौथा खत्म। क्वेश्चन पांचवा आता है कि लेटर वाला है आपका क्वेश्चन पांचवा, जिसमें आपको लेटर दे दिया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया कि आप चचेरी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, ठीक है। आपकी चचेरी जो दीदी है वो कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई ना करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते। इस बारे में अपने चाचा जी को समझाते हुए पत्र लिखना आपको 120 शब्दों में, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं, पाँच नंबर का आपका ये। इसमें अथवा दे दिया है, तो इसमें से आपको इसमें पांचवें में से या तो ये करिए या तो ये करिए, आपके सामने ये भी ऑप्शन दे रखा है और ये भी, तो आप जो है कोई एक कर सकते हैं, ठीक है। अथवे का मतलब एक ये कर सकते हैं, आपकी मर्जी, या ये कर सकते हैं, दोनों में से एक करना है आपको। तो ये आपने देख लीजिए। यहाँ पे भी आपको पत्र लिखना है दूसरे वाले में। छठा क्वेश्चन पे आते तो छठे में भी आपको जो है अथवा दिया गया है, तो देखिए क्या कहा गया इसमें। छठा क्वेश्चन है, आपको अपना फ्लैट किराए पर देना है, इसके लिए पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है, ठीक है। और ये ढाई नंबर का है। फिर इसी में अथवा दे दिया है, या तो आप छठे का का कर सकते या खा ये कर सकते, ठीक है। तो इसमें भी आपके सामने ये दे दिया कि आपकी दीदी ने संगीत कला केंद्र खोला है, इसके प्रचार प्रसार के लिए लगभग पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है।
वहीं पे ख की बात करें तो यहाँ पे सामाजिक संस्था सवेरा से नशा मुक्ति जागरूकता अभियान के लिए जो है लगभग पचास शब्दों में आकर्षक विज्ञापन जो है आपको तैयार करना है। या तो इसमें भी ऑप्शन दे रखा अथवा तो इसमें से आप ये कर सकते हैं या तो ये कर सकते हैं, एक करना है कोई। तो बहुत कम कीमत में स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के लिए लगभग पचास शब्दों में एक आकर्षक जो है विज्ञापन तैयार करना है, ठीक है। वही आप छठा क्वेश्चन हो गया, सातवां क्वेश्चन और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। टोटल आपको पता चल गया कि सात क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। तो ये भी आपके अंक जो है ये इसमें समान है, ढाई अंक का है, ये भी ढाई अंक का है। तो जिसमें देखेंगे सातवें में पूछा गया कि राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा यानी N C N N T A C E में पहला स्थान प्राप्त करने पर अपने मित्र को लगभग चालीस शब्दों में शुभकामना संदेश लिखना है, ठीक है। दूसरा जो है इसी का अथवा है, इसमें से आपको एक करना है। दोनों में से साहसिक कार्य के लिए बाल तिरस्क वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाले अपने मित्र को लगभग चालीस शब्दों में बधाई संदेश लिखना है। फिर वहीं ख पे आ जाते तो इसमें भी आपको अथवा दिया गया है, या तो आप ये करिए या तो ये करिए। तो यहाँ केरल के निवासी अपने मित्र को ओणम के अवसर पर लगभग चालीस शब्दों में एक बधाई संदेश लिखना है, या भैया भाभी की पहली वैवाहिक वर्षगांठ पर चालीस शब्दों में शुभकामना संदेश लिखना है। तो ये आपका जो है लास्ट में आप समझ जाइए कि इसमें जो है आपको एक तो विज्ञापन देना है, ठीक है, और दूसरा आपको संदेश लिखना है। ये चीज़ें जो है आपकी छठे और क्वेश्चन सातवें क्वेश्चन नंबर में आएगी। और पांचवा क्वेश्चन आपका पत्र का था, तो आप समझ गए होंगे। तो सेक्शन दो थे, यानी आप समझ जाइए कि एक तो आपके बुक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक दूसरा आपका ग्रामर वाला पार्ट होता है, जिसमें आपके जो ग्रामर जैसे पत्र हो गया, संदेश लिखना हो गया, ये सारी चीज़ें जो है आपसे पूछी जाएगी। तो ये था आपका हिंदी का क्वेश्चन पेपर। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। और ये आपका है सैंपल पेपर 2021-22 का सेकेंड टर्म का। इसका आंसर की मैं ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूंगा, जिन बच्चों को लेना है वो ग्रुप में जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, तो वहाँ से आप जो है ग्रुप में जुड़ जाएंगे और वहाँ से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा हिंदी का सैंपल पेपर। यही था ये आज का वीडियो। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।